हमारे आर्टिस्ट हैं, वो छोटा Sitar बजाते हैं, छोटा Sitar है, उसका नाम जिटार रख दिया है, छोटा साइज़ का Sitar है, उसमें वो करते हैं। वो छोटा साइज़ का Sitar हमारे बिशन दास जी हैं जो रिखी राम एंड सन्स हैं, वो लाहौर से आए थे, उनके बेटे, अभी उनके बेटे चला रहे हैं अजय।
जी,
उन्होंने कितने साल पहले मेरे वालिद साहब को बोला कि देखिए आप ट्रैवल करते हैं, ये देखिए मैंने छोटी Sitar बनाई है, सब कुछ उसमें है, मगर ये ज़रा देखिए आप। तो मैं ज़मीर की इसलिए बात करता हूँ कि I am talking about artists who are better than me. इतना कमाल का बजाते हैं कि आप सर पे चढ़ा रखा है दुनिया को, मगर वो ले लिया, उसको गुलाबी रंग कर दिया Sitar को, या रंग, और उसका नाम रख दिया जिटार, क्योंकि मैंने रंग बदल दिया है। और लोगों ने बोला कि वो उन्होंने जिटार, उन्होंने नाम रख दिया, ये तो उनकी ईजाद है, तो मना नहीं कर रहे हैं, चलो ठीक है यार, बहुत अच्छा है। एक और आर्टिस्ट हैं, वो भी कमाल के हैं, उन्होंने बोला कि इनका देखा देखी अच्छा इसने ऐसा जिटार नाम रखा, उसने प्लास्टिक का Sitar बना लिया। I am not kidding, plastic का Sitar. तो मेरे प्लास्टिक का Sitar, ये पिटार नाम, but what is that, what's happening? मैं तो सोच रहा हूँ फिर कोई इंसान आएगा कल बोलेगा कि मैं कोल्हापुर का हूँ, इधर चमड़ा का काम बड़ा अच्छा होता है, मैं चमड़े का Sitar बनाऊँ। What is the need? ये जब ज़मीर इंसान मर जाता है और आप समझते हैं कि आप you are misleading the youth by showing them, telling them the wrong things. ये वजह है भाई साहब। I feel there is a lack of integrity in human beings. वो बहुत ज़रूरी चीज़ है, इन लोग अपने अपने आप से बांध के रखें।
आप इंटेग्रिटी के दौर की बात कर रहे हैं, किशोर दा का जिक्र हुआ, Mohammed Rafi का जिक्र आया था थोड़ी देर पहले, आपने कहा था वो तो हमारे रिश्तेदार भी हैं।
जी
रफ़ी साहब के बारे में कुछ?
भाई साहब, वो मैंने बहुत कम वक्त उनके साथ गुजारा, because he was a very private person. इसलिए वो ये हमने बोला ना कि किशोर दा चलो भाई चलो सब लोग घर चलेंगे, थोड़ा खाना पीना खाएंगे, बैठेंगे, कुछ करेंगे। वो रवि साहब का नहीं था, वो गाना गाया अपने घर आए, गाना गाए घर। वो he was not बहुत सोशल, सबके साथ बैठे गाना बजे। तो मेरी नीस जो है वो उनके बेटे से ब्याही हुई हैं, but that was much later. मगर बहुत साथ में उठते बैठते थे। आपने Naushad साहब का नाम सुना?
जी, ऑफ कोर्स।
हाँ, अच्छा, अब Naushad साहब, मेरे वालिद साहब, विलायत खान साहब, Lata Mangeshkar ji, she was younger at that time, Yusuf uncle, Dilip Kumar साहब, ये संजय दत्त की अम्मी, क्या नाम है उनका, नरगिस जी, और उनकी माँ जद्दन बाई, इन लोग सब लोग साथ में बैठते थे इवनिंग गुजारने, साथ में हंसी मजाक, गाना बजाना, बातचीत।
नरगिस।
तो एक दिन सर, अब यह है कि हो सकता है आपको इस युग का कोई नहीं मिलेगा जिसने ये अपने ज़ुबानी सुनी हो इन चार पांचों के सामने। ये नहीं कि एक ने बताया, चार पांच, इनमें से चार पांच यूसुफ अंकल, ये Naushad साहब बैठे हुए हैं। अब वो पुरानी हम लोग कहानी उतारी, लता जी बैठी हुई हैं तो हम भी बैठे हुए हैं, और अब्बा ने, अरे याद है यार क्या हुआ। Naushad साहब was a very simple man, very serious. एक दिन सब ने डिसाइड किया, सब लोग बैठते थे, Naushad साहब को कह दिया, मालूम है तुम्हें ये जो लता बाई है ना, इनका तुम पे दिल आ गया है। नहीं नहीं ये बात नहीं होती। अरे नहीं हम कह रहे हैं, मुझे लगता है हमको इनके बातों चीज़ों से पता लग रहा है कि she is in love with you. अरे क्या बात कर रहे हो, अच्छा भाई कल देख लेना। अच्छा ये बदमाशियाँ उस ज़माने में, टीवी तो था नहीं, सेल फोन थे नहीं, ये बदमाशी। अच्छा जी, लता बाई को ऐसे बैठे बैठे खाना खा रहे हो, लता बाई और तो सब ठीक है, तुम्हें मालूम है ज़रा ध्यान रखना कि <clears throat> हमारे जो Naushad साहब हैं उनके एक पैर लकड़े की है। क्या बात कर रहे हो? तो अरे हाँ, एक्सीडेंट में उनका पैर कट गया, तो किसी को बोलते नहीं है, मगर ध्यान रखना वो लकड़े का पैर है। अरे कैसे? अच्छा तुम देख लेना, तुम कभी देख लो। अच्छा, अब दूसरे दिन सब लोग बैठे हैं और हंसी मजाक चल रही है, और अब्बा ने बोला लता भाई जाओ उनके पास बैठो ना। अच्छा, हंसते हंसते हाँ हाँ हाँ, अच्छा वो पिगटेल्स में रहती थी, she was like child like, जाके उनके पास बैठ गई। तो ये उनके पास बैठ गई और उस ज़माने को जो उनके दोस्त बैठे, यूसुफ साहब पास में बैठे हैं, Naushad भाई देखो ये तुम्हारे पास आके बैठी है। <laughs> Naushad भाई नहीं नहीं ये तुम यार तुम कमाल करते हो। और अरे मदन मोहन साहब थे उस ज़माने में, वो सब लोग को पता लग गया क्या हो रहा है। अब ये नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता। लता बाई के पीछे बैठी जद्दन बाई उनको कोहनी मार रही है, लता अरे तू, मैं कह रही हूँ लकड़े का पैर है, हाथ डाल के तो देख। उस जमाने में हंसते हंसते लता <laughs> करके उनके पैर पे हाथ। आजकल के जमाने में अलग है, can you imagine वो बैठे और उनके पैर <laughs> कैसे हैं आप, <laughs> नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते। तो अब कुछ हंसी, तो अब सब बैठे हैं, वो हंस रही हैं और हंस के फिर अब जब वो उन्होंने हाथ रखा तो वो उनको यार यार ये तो मेरे पैर पे हाथ रख रही है, और वो दूसरे को बोल रही कि नहीं नहीं ये तो ऐसा हड्डी ऐसा लकड़ी का लग नहीं रहा है। तो फिर उधर से कह रही है जद्दन भाई, अरे वो पैर नहीं दूसरे पैर में है, दूसरा पैर। <laughs> तो अब वो फिर हंस के वो फिर दूसरा पैर दबाए, दबाने, तो ये हो गया, तो ये हो गया। तो ऐसे ऐसे थे। नरगिस पीछे बैठी है, नरगिस जी, अरे लता भाई तुम पता नहीं पिंडली पे पैर क्यों लगा रहे हो, पैर तो घुटने से कटा था, उसके ऊपर रखो हाथ, फिर पता लगे। <laughs> तो एक there was an innocence, सब लोग पता लगा, सब हंसे, मजा किया, सब the joke, everyone used to take a joke. ये चीज़ें, these stories put together and you realize the greatness of these people और वो कैसे जीते थे।
क्या बात
वाह, बड़े मज़ेदार चीज़ें होती थी उस ज़माने में।
जी।